नमस्कार दोस्तों मैं सुम्योर रॉय और मैं आप सब लोग का स्वागत करना चाहता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए एक VIP स्ट्रेटिजी यूज करके ट्रेडिंग करूँगा और मैं आप लोग को बताऊँगा कि बेसिकली ये VIP स्ट्रेटिजी को आप लोग भी कैसे साधरन तरीके से इस्तमाल कर सकते हों और ये जो ट्रेडिंग वीडियो होगा ये ट्रेडिंग वीडियो में आप लोग को सिर्फ ट्रेड ओपन करना प्रॉफिट कमाना छोड़के भी बहुत सारे इंफर्मेशन आप लोग को मैं देने का कोशिस करूँगा तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंग तक देखने का कोशिस कीजिएगा और मेरा आप लोगों से ये भी request है कि अगर आप लोग चैनल पर पहला बारी आये हो तो चैनल को subscribe जरूर कर दीजिए और bell icon को तोड़ना ना भूलिए तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये brand new trading tutorial वीडियो मैं सोम्योर आप लोग का फिर से स्वागत करता हूं तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दू कि क्या specific चीजे मैं यूज करता हूं जब भी मैं trading कर रहा हूं आप लोग को सबसे पहले दिख रहा होगा कि मेरा जो trade duration time है ये तीन मिनिट का मैंने रखा है और जब मैं तीन मिनिट या पाँच मिनिट तक का भी अगर मैं trade open करता हूं सोचिए कि मेरा trade duration time है पाँच मिनिट तब भी मैं अपना जो candlestick है उसको मैं एक मिनिट का ही रखता हूं तो मेरा आप लोगों से request है तिल 10 minutes of trade duration time अगर आप लोग 10 मिनिट तक भी trade duration time रखते हो या 13 मिनिट या 20 मिनिट 10 मिनिट तक का तो भी आप लोग आपका जो candlestick है इसको आप लोग 1 मिनिट का रख सकते हो लेकिन 10 मिनिट से आगे जब बढ़ जाओ गया मतलब 15 से 15 से आप इसको 5 मिनिट कर सकते हो और इसके पीछे बहुत बड़ा एक कारण है कारण नहीं है कि अगर आप 5 मिनिट का trade open कर रहे हो और आपका candlestick time frame अगर 5 मिनिट का है तब आपको basically breakout देखने को नहीं मिलता है breakout मतलब मैं breakout pattern का बात नहीं कर रहा हूँ मैं simple जो candlestick का जो price fluctuation है इक एक candlestick अगर 5 मिनिट का trade open करते हो तो एक मिनिट के हिसाब से 5 candlestick form होना चाहिए और ये जो candlestick है इसका जो size है इसका जो opening closing pattern है इसका जो head, tail और body formation है इससे भी एक trader को बहुत कुछ पता चलता है इसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा जब मैं details में ये सब को लेके videos बनाऊंगा तब मैं इसके बारे में भी आप लोगों को खुल कर बताऊंगा तो चलिए सुरू करते हैं आज का ये video सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि मैं कौन सा strategy आज यूज कर रहा हूं मैं यूज करूंगा confrontation, confrontation में आप लोगों को दिख रहा है कि parabolic star, bulls power और bears power का use हो रहा है आप में से बहुत किसी के मन में ये सवाल आई रहा होगा कि sir आप तो expert trader हो आपके पास ये सब strategies तो available है ready made लेकिन मैं expert trader नहीं हूँ मैं सिर्फ start किया हूँ 100 डॉलर या 200 डॉलर का अपना पूजी है तो मुझे ये सब जो strategies है ये कैसे मुझे मिलेगा तो मैं आप लोग को बता दूँगा कि आप चले जाएंगे indicators पे indicators पे आप चले जाओगे तो आपको पहले ही यहाँ पर parabolic star दिख रहा है आप इसको tap करोगे तो parabolic star आ जाएगा 0.02 का इसका values रखिये और उसके बाद नीचे थोड़ा चले जाओगे तो आपके पास oscillators में bulls power और bear's power भी आ जाएगा 13 period value रखिये and that's it इसका मतलब क्या है आपका जो सवाल था उसका तो मैंने जवाब दे दिया और इसी के साथ साथ मैंने एक trade भी यहाँ पे open कर दिया है मेरा यहाँ पे अनुमान है कि bulls power bear's power दोनो negative horizon में है और parabolic star जो indicator है वो भी अप से bottom के तरफ travel कर रहा है मतलब यहाँ पे direction जो है trade का वो basically downward trending है एक bearish sentiment यहाँ पे है और मैं dragon trade के लिए खुद को ready कर रहा हूँ थोड़ा मैं pullback का wait करूँगा breakout यहाँ पे हो चुका है और मेरे हिसाब से एक pullback के बाद ही मैं यहाँ पे dragon trade लूँगा क्योंकि मुझे breathing के लिए थोड़ा time चाहिए और breathing करने के लिए आपके सामने जब यह level है जो level आप लोग को दिख रहा है 59.75 ऐसा कुछ होगा 59.70 अभी है strike price लेकिन यह strike price को मैं हटा दूँगा तो हम लोग को पता चल जाएगा कि यहाँ पे एक level है तो यह level को मैं basically क्या करना चाहता हूं इस level को मैं basically यहाँ पे consider करके मैं pull back का यहाँ पे वेट करना चाहता हूं पुल बैक का वेट करना इसलिए जरूरी है क्योंकि आपको यह पता चल जाता है कि पुल बैक होना मतलब यह है कि चार्ट और आगे बढ़ेगा यह एक small छोटा सा करेक्शन है देखिए जैसे कि मैं बोल रहा था कि अभी भी हम लोग के पास time है और जो पिछला candle stick था यह basically level break नहीं किया और जो present candle stick है हो सकता है यह level break करे हो सकता है नहीं level break करे तो मैं यहाँ पर थोड़ा wait करता हूँ pullback हो रहा है आप लोग को दिखी रहा है और यहाँ पर मैंने trade open किया है 250 डॉलर का downward trend ठीक है और यहाँ पर मैं आप लोग को दिखाना चाता हूँ कि अगर यह trade मुझे loss होता है तो यह trade loss होने के पीछे बहुत बड़ा कारण होगा अगर volume नहीं मिलेगा तो trade loss होगा और दूसरा कारण यह होगा कि मैंने level के बहुत नसदी अपना trade open किया है और अगर chart को मैंने time नहीं दिया है यहाँ पर move करने के लिए या जो level को break करने के लिए तब मुझे यहाँ पर losses हो सकता है क्योंकि correction यहीं पर होता है दोस्तों तो यहाँ पर level break हो चुका है already और मैं थोड़ा सा और wait करूँगा pullback का pullback का wait करने के बाद मैं फिरस से कुछ dragon trades लेना पसंद करूँगा और the road dragon trade मैंने ले लिये हैं और आप लोगों को दिख रहा है कि bulls power, bears power और parabolics are confrontation strategies जिसको हम लोग बलते हैं confrontation मतलब एक दूसरे के साथ लडाई चल रहा है यहाँ पर bullish trend, bearish trend और buyers के बीच में यहाँ पर sellers और buyers का लडाई चल रहा है तीनो का तीनो trade हम लोग का अल्रेडी profit हो चुका है और दो trades मैंने यहाँ पर open कर दिया है लेकिन अभी मैं wait कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर भी same situation है पहले जो trade open किया था मैं यह 59.70.00 level के सामने open किया था जो कि एक predetermined level है price का तो यह level के सामने था उसलिए मैं आप लोग को बोला था कि यहाँ पर हो सकता है कि हम लोग को और और एक level यहाँ पर break हो चुका है दोस्तों तो यहाँ पर अपना जो trade है basically यह trade हम लोग को profit होगा ही होगा क्योंकि बहुत ज्यादा volume है बहुत strong point हम लोग का यहाँ पर है और chart धीरे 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 बड़ ही रहा है नीचे के तरफ यहाँ पर और एक trade हम लोग open कर सकते हैं मेरे हिसाब से मैं chance लूँगा देखते हैं यह $250 का trade हम लोग को क्या नतीजा देता है अगर यह loss भी होता है तो भी हम लोग profit पर रहेंगे लेकिन मेरे हिसाब से volume यहाँ पर है थोड़ा wait करते हैं और उसके साथ trades पर चले आते हैं देखते हैं कि यहाँ पर क्या चल रहा है $25 का यहाँ पर sell price और आप लोग को दिख रहा है कि चार्ट यहाँ पर move कर रहा है upward direction पर ठीक है अभी यह trade मैंने क्यों open किया यह trade मैंने इसलिए open किया क्योंकि मैं यहाँ पर profit तो कमा चुका हूँ लेकिन बहुत सारे ऐसे traders हैं जो लोग यह सोचते हैं कि चार्ट नीचे जा रहा है मतलब यह जिन्देगी भर नीचे ही जाएगा लेकिन बात यह नहीं है बात यह नहीं है चार्ट करेक्ट हो सकता है चार्ट में changes आ सकते हैं जैसे कि यहाँ पर changes आया और यहाँ पर अगर म मुझे profit हो सकता था लेकिन यहाँ पर मैंने क्या किया यहाँ पर मैंने यह सोच लिया कि यह तो downward trend है volume भी यहाँ बहुत ताबर तोड है चलो trade open कर देते हैं तो दोस्तों यह सब जो मतलब faults हैं यह सब जो गलतिया हम लोग करते हैं इससे आपको बचना जरूरी है अगर आप बचना चाते हो तो जो गलती मैंने यहाँ पर किया आप लोग को दिखाने के लिए जरूर किया लेकिन गलती तो गलती ही होता है यह गलती आप लोग कभी मत कीजिए क्योंकि आपको हमेसा कोई भी trade open करने से पहले आपको यह समझना जरूरी है कि market का trend किस तरब है market अगर आ यहाँ पर मैं recovery position एक try करूंगा और यहाँ पर मुझे लग रहा है कि price जो है asset का downward moving है थोड़ा wait करते हैं और यहाँ पर मैंने trade open कर दिया है 350 dollars पर मैंने trade open किया है Europe composite index पर और यह जो वीडियो है यह आपको यह भी दिखाएगा कि आपका एक गलती के लिए आप क्या-क्या यहाँ पर हो सकते हो तो यह सब बहुत जरूरी है एक trader को ध्यान में रखना चाहिए यह सब गलतीया हमेशा आपको गलत रास्ते पे ही ले जाएगा और आपको कभी profit करने देगा नहीं यहाँ पर आप वह direction पर trade open कर सकते हैं हम लोग हम लोग यहाँ पर आप वह direction पर trade open कर सकते हैं let's wait and watch profit करते करते लालच में आके यह बताया और जब उसको लालच में loss होता है तब भी वो क्या कर सकता है इसके बारे में भी मैंने आप लोग को बताया और अब ही जो मैं कोसिस कर रहा हूँ मैं अपना गलतीयों जो किया है उसको मैं सुधारने का कोसिस कर रहा हूँ लेकिन हमेशा ये भी हो सकता है कि market आपको वो chance ना दे हो सकता है कि वो दिन आपके लिए उतना lucky ना हो हो सकता है कि वो time पर आप जो भी सोच रहे हो आप गलत सोच रहे हो लेकिन market दूसरा तरफ जा रहा है है ना लेकिन यहाँ पर मेरा साथ दिया है market मेरा luck ने मेरा साथ दिया है और मेरा experience ने मेरा साथ दिया है तो यहाँ पर मैंने trade profit किया है तो दोस्तो ये video basically एक बहुत ही लोग के लिए बना है, बहुत चीज आप लोग यहां से समझ सकते हो, वीडियो को पूरा देखिए, पिछे लेके जाईए, रिवाइन कीजिए, जो जो बात मेंने किया है, जो जो स्टेप मेंने लिया है, जो जो ट्रेड्स मेंने उपिन किया है, सब को देखिए और फिर डिस होने के बाद वीडियो के अंत में आपको यह बैलेंस दिख रहा है, मेरे ट्रेडिंग स्क्रीन पे, मेरा लाइव अकाउंट बैलेंस पे, तो मैं क्लोज ट्रेड्स पे चला जाओंगा, मैं आप लोग को दिखाओंगा जरूर कि यहां पे मैंने क्या गलतिया किया है, और क् हम लोगों ने यहां पे पाया है, दो ट्रेड्स अपने लॉस किये हैं, दो ट्रेड्स बहुत कुछ सिखा के गया है हम लोगों को, तो दोस्तो मैं चाता हूँ कि आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा लिंक मिलेगा इसी link से register करे, register करने के तूरंद बाद आपका mobile number और आपका email address को confirm करे, confirm email address कर दो गर उसके बाद अगर deposit करोगे तो अब आपको allim trade के तरफ से 50% का welcome bonus मिलेगा और deposit करने के बाद आप लोग directly मेरा जो सिखो ट्रेडिंग ग्रूप है, एकदम नीचे आपको मिल जाएगा, मेरा सिखो ट्रेडिंग open group का link, वो group join कीजे, वो मेरा open group है, वहाँ पे आपको पूरा का पूरा market का information मिल जाएगा, lucky draw, giveaways, सब के बारे में information मिलेगा और अगर कोई आपको प्रोमो कोड चाहिए, उसके बारे में भी information मिलेगा, और अगर आपको doubts भी है, मेरा direct telegram ID वहाँ पे दिया हुआ है, तो जाएए मेरा group join कीजे, कोई doubt हो, तो मुझे directly message कीजे, और मेरे healing से register कीजे, क्योंकि इसके बदोलत आपको free trades copy करने का मौका मिलता है मेरा copy trade service से और मेरा जो closed group है, Roy Trader वहाँ से, तो मुझे आग गया दीजिए, नमस्कार, जै हिंद, भारत माता की, जै